Vande Bharat ट्रेन पर पत्थरबाजी की घटनाएं अक्सर सुनने को मिलती हैं, कभी उत्तर प्रदेश में तो कभी पश्चिम बंगाल में। अब पत्थरबाजी का ताजा मामला राजस्थान के भीलवाड़ा का है। यहां एक बार फिर वंदे भारत ट्रेन पर पत्थर बरसाए गए हैं, जिससे ट्रेन का शीशा टूट गया है। गनीमत यह है कि ट्रेन में सवार किसी यात्री को चोट नहीं आई है। वहीं ट्रेन पर पत्थरबाजी करने वाले अराजक तत्वों की तलाश में जीआरपी और आरपीएफ टीम जुट गई है। बता दें कि राजस्थान में हाल ही में शुरू हुई वंदे भारत ट्रेन एक्सप्रेस पर हमला होने जैसी घटनाएं कम होने का नाम ही नहीं ले रही। ट्रेन को शुरू हुए एक महीना भी नहीं हुआ और हमले और अन्य घटनाएं भी लगातार सामने आने लगी है। उदयपुर से रवाना होने वाली जयपुर पहुंची वंदे भारत ट्रेन जब जयपुर से फिर से उदयपुर के लिए रवाना हुई तो भीलवाड़ा के रायला स्टेशन के पास अराजक तत्वों ने ट्रेन पर पथराव कर दिया, जिससे ट्रेन में बैठे लोगों में अफरा तफरी मच गई। वहीं एक बोगी का कांच भी टूट गया। अराजक तत्वों ने वंदे भारत ट्रेन के ट्रैक पर पत्थर रख दिए थे। गनीमत थी कि कोई हादसा नहीं हुआ। वंदे भारत ट्रेन जैसे ही रायला स्टेशन के पास होकर गुजरी, उसी दौरान ट्रेन पर अचानक पत्थर आने लगे और एक बोगी की खिड़की का कांच टूट गया। इस दौरान बोगी के अंदर बैठे यात्रियों में भी दहशत फैल गई। लोको पायलट ने ट्रेन को स्टेशन पर रोककर जांच पड़ताल की तो एक कांच टूटा हुआ मिला। लोको पायलट ने जीआरपी और आरपीएफ को घटना की जानकारी दी, जिसके बाद जीआरपी और आरपीएफ जांच पड़ताल में जुट गई है। बता दें कि वंदे भारत ट्रेन को शुरू हुए महज 25 दिन ही हुए हैं, लेकिन चार हादसे हो चुके हैं। पहले दिन ट्रेन के आगे एक मवेशी आ गया था, जिससे ट्रेन के पार्ट्स को भी नुकसान पहुंचा था। तो वहीं दो दिन बाद ट्रेन के बोगी के कांच को किसी ने तोड़ दिया था। उसके बाद ट्रेन की पटरी पर लोहे के पार्ट्स, पत्थर, कंक्रीट रख दिए गए थे और अब भीलवाड़ा में फिर से ट्रेन पर पत्थर बरसाए गए हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। राजस्थान से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए TV9 Rajasthan. धन्यवाद।